नमस्कार, मैं डॉक्टर स्वाति आप सभी का अपने चैनल swats passion पे वेलकम कर रही हूँ। आज जिस थिंकर को पढ़ना है, मोस्ट मोस्ट डिमांडिंग थिंकर्स में से एक हैं आज के एग्जामिनेशन को देखते हुए, मतलब जो इधर लगातार एग्जामिनेशन लगे हुए हैं। और जी हाँ, आप समझ चुके हैं S.L Doshi. अच्छा, एक बात ये है कि मतलब जब से हम sociology पढ़ना शुरू करते हैं ना, बेसिक से लेकर के थोड़े एडवांस लेवल पे भी, हम sociology को बहुत जब आसान तरीके से समझने की कोशिश करते हैं तो डेफिनेटली हम किस किताब की ओर जाते हैं, वो है S.L Doshi की किताब। मेरे ख्याल से ऐसा कोई भी स्टूडेंट नहीं होगा sociology का जो S.L Doshi की बुक ना रखा हो, चाहे वो थिंकर्स की किताब हो या ट्राइबल पे अगर हमें पढ़ना है तो मतलब मतलब ये कहा जा सकता है ना कि इतना इजीली ये कंसेप्ट को एक्सप्लेन करने वाले थिंकर्स में से एक हैं कि हमें जब sociology का एस समझना होता है और sociology का इवन वाई भी समझना होता है तो डेफिनेटली हम S.L Doshi की किताबों को पढ़ते हैं। हाँ, अब तक हम उनकी किताबों को पढ़ते थे, ठीक है, कभी भी हमने उन उनके कंट्रीब्यूशन को समझने की नहीं कोशिश की, मतलब उस वे में हम कभी नहीं पढ़े कि S.L Doshi ने आखिर उनके कंट्रीब्यूशंस क्या क्या है सोसाइटी में। यस, हमने पढ़ा कि थिंकर्स के बारे में S.L Doshi लिखे हैं, ट्राइबल सोसाइटी के बारे में S.L Doshi लिखे हैं, रूरल sociology के बारे में S.L Doshi लिखे हैं, बट S.L Doshi का कंपै मतलब कंप्लीट नॉलेज क्या है, वो किस किस ओर उनका इंटरेस्ट एरिया है, कितनी किताबों पे उन्होंने काम किया और पर्टिकुलर किस कंसेप्ट को उन्होंने दिया है, इसको बहुत हम जानने की कोशिश नहीं किए। Thanks to Rajasthan assistant professorship exam, मतलब मैं खुद बहुत खुश हूँ इनका सिलेबस देख करके। इन्होंने इतने नए नए थिंकर को इन्वॉल्व किया है ना अपने असिस्टेंट प्रोफेसरशिप एग्जाम में कि डेफिनेटली एक चैलेंज है सारे एस्पिरेंट्स के लिए कि कहाँ से पढ़े, कैसे पढ़े। मतलब बीना अग्रवाल, नीरा देसाई, शर्मिला रेगे, वर्जीनियस खाका, एम एस ए राव, मतलब इन पे तो बुक ही नहीं ना, बुक नहीं, यूट्यूब पे लेक्चर्स नहीं, तो बहुत चैलेंज हो गया कि कैसे पढ़े कैसे पढ़े। तो फिर मैंने सोचा कि नहीं, अभी मैं यूजीसी नेट को एक किनारे करती हूँ, यूपीएससी को एक किनारे करती हूँ और मैं राजस्थान के ये जो पार्ट है सिलेबस का उसको कवर करने की कोशिश करती हूँ। और शायद ये लास्ट है, मैंने जो अपने स्टूडेंट से प्रॉमिस किया था मैंने उसको फुलफिल किया। आपके एग्जाम फोर्थ अक्टूबर को है और मैं आज सारे आ, मतलब आज तक के डेट में मैंने सारे वीडियोस आपको अवेलेबल करा दिए, पर्टिकुलरली जो जो आपने डिमांड किया था और जो आपको कहीं अवेलेबल नहीं था, तो मैडम को थैंक यू ज़रूर बोलिएगा। ओके, ठीक है, थैंक यू ज़रूरी होता है ना, थैंक यू, सॉरी, ये सारे एटिकेट्स ज़रूरी हैं सोसाइटी में, और हम लोग तो sociology वाले हम तो पक्का मानते हैं इन सारे चीज़ों को। तो चलिए बिना किसी बात के आज हम अपना ये थिंकर शुरू करते हैं, S.L Doshi. ठीक है, स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। नहीं समझ में आने पे आप ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, और एक चीज़ और है, अपने कमेंट्स को ज़रूर देते रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। कई लोग हो सकता है मेरे सब्सक्राइबर ऐसे हो देखते हो और सब्सक्राइब ही नहीं करते हो, तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए चैनल को। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हम लोगों का ये वीडियो S.L Doshi का। सबसे पहले आ, मैं ये बताना चाहूंगी कि इनके लाइफ स्केच के बारे में कहीं भी नहीं दिया है, मतलब कहीं भी नहीं, कहीं भी नहीं। बहुत टफ है इनके लाइफ स्केच को ढूंढना। जो थोड़ी बहुत चीज़ें मिली मैंने डाल दिया। हो सकता है इस पे एग्जाम में क्वेश्चन भी ना आए। एग्जाम में क्वेश्चन क्या आ सकता है, इनके कंट्रीब्यूशन को लेकर के, उस पे मैंने डिटेल काम किया है। इनके बुक्स के बारे में मैंने डिटेल काम किया है, इनके कुछ एक दो कंसेप्ट हैं उस पे मैंने डिटेल काम किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। S.L Doshi. S.L Doshi का पूरा नाम है शंभूलाल दोषी। इनका जन्म 1928 में हुआ है और इन्होंने उन्नीस सौ बासठ में 1962 में अपनी पीएचडी पूरी की। कहाँ से की? राजस्थान यूनिवर्सिटी से किया। ओके, फिर उसके बाद से ये मोहनलाल सुखाड़िया यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर पद पर कार्यरत हैं और मतलब कार्यरत थे और डिपार्टमेंट ऑफ sociology में। तो अपने आप मोहनलाल सुखाड़िया यूनिवर्सिटी जो है वो एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में से एक है। मैंने यहाँ पर मोहनलाल सुखाड़िया यूनिवर्सिटी के बारे में भी थोड़ा बताया है। इसको यूनिवर्सिटी ऑफ उदयपुर भी कहते हैं, जो कि राजस्थान में है। ये इसके चार कॉन्स्टिट्यूएंट कॉलेजेस भी हैं और सिक्सटी एफिलेटेड कॉलेजेस भी हैं। कहाँ कहाँ? राजस्थान के अलग अलग जिलों में, जैसे उदयपुर में, चित्तौड़गढ़ में, राजसमंद में और सिरोली में, सिरोही में, इन सारी जगहों पे इसके कॉलेजेस हैं। ये तो मैंने बताया मोहनलाल सुखाड़िया यूनिवर्सिटी। तो याद रखिएगा S.L Doshi ने असिस्टेंट प्रोफेसर पद पर कार्य किया। कहाँ पर? मोहनलाल सुखाड़िया यूनिवर्सिटी, जिसे हम कहते हैं यूनिवर्सिटी ऑफ उदयपुर, और यहीं पर ये प्रोफेसर पद पर भी कार्यरत थे। He is also visiting professor at MD university Rohtak.
एमडी यूनिवर्सिटी रोहतक में भी ये विजिटिंग प्रोफेसर के पद पर इन्होंने कार्य किया है और इन्होंने बहुत सारी किताबों को पे को लिखा है। कई सारे किताबों में ये मेन ऑथर के रूप में रहे, कई सारी किताबों में ये को ऑथर के रूप में रहे और बहुत सारे एडिटेड बुक्स पे भी काम किया है। तो इनका एकेडमिक कंट्रीब्यूशन बहुत वास्ट हो जाता है, ठीक है। और मोस्ट मतलब ये रहता है ना कि जो आम जनमानस में छा जाए, ये वैसे वाले थिंकर है, आम जनमानस में छाने वाले थिंकर। मतलब हर जो sociology पढ़ने वाला बंदा है वो S.L.Doshi की किताब को जरूर पढ़ता है। आगे हम देखते हैं, अब मैं इनके बुक पे ही बताऊंगी आपको, सारे बुक्स पे ही। इनकी जो सबसे इम्पॉर्टेंट बुक है वो है रूरल sociology, ठीक है। रूरल sociology में भी आप लोगों में से कई लोगों के पास होगा। जब भी आपका पीजी में रूरल sociology का पेपर आता है ना, तो हम दोषी की बुक को ज़रूर पढ़ते हैं। क्यों पढ़ते हैं अब मैं बताऊंगी कि रूरल sociology के जो मेन ऑथर वो S.L.Doshi हैं, को ऑथर पीसी जैन है। बहुत सारी किताबों को आप देखेंगे ना, दोषी एंड जैन, दोषी एंड जैन, तो यही पीसी जैन जिनका पूरा नाम है प्रकाश चंद्र जैन। और ये बुक जो रूरल sociology है वो मेनली किस किस चीज़ों पे एम्फेसाइज किया, जब इस किताब के आप इंडेक्स को देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि इस किताब में बेसिकली दोषी ने किन किन एस्पेक्ट को टच करने की कोशिश किया है। तो रूरल सोसाइटी से रिलेटेड सारे एस्पेक्ट को कोशिश किया इन्होंने छूने की और एक्सप्लेन करने की। जैसे उन्होंने रूरल sociology के कंसेप्ट को एक्सप्लेन किया है, उसके nature, subject matter, methods of rural sociology and different studies related to rural sociology. मतलब जो ग्रामीण समाजशास्त्र है उसका कंसेप्ट क्या है, उसका नेचर क्या है, क्या सब्जेक्ट मैटर है, मतलब क्या विषय वस्तु है, आ, आ, ग्रामीण समाज में हम किन चीज़ों को पढ़ते हैं, और साथ में जो प्रीवियस स्टडीज हुई हैं रूरल sociology को लेकर के उस पे भी अच्छा है, मतलब रिव्यू ऑफ लिटरेचर पे भी उन्होंने काम किया है। और बहुत सारे कंसेप्ट्स को उन्होंने डिस्क्राइब किया है अपने अगले चैप्टर में जो रूरल sociology का है, वो कौन-कौन से कंसेप्ट हैं, जैसे कि उन्होंने डोमिनेंट कास्ट पे, village unity, Sanskritization, westernization, little and great tradition और यूनिवर्सलाइजेशन और पैरोकलाइजेशन। आपको अगर इन सारे कंसेप्ट्स को अलग से जानना है तो आप मुझे बताइएगा, मैं उस पर भी वीडियो बनाऊंगी। पर आप इस किताब से भी जान सकते हैं कि वेस्टर्नाइजेशन क्या है। वैसे तो मैंने संस्कृताइजेशन पे बनाया है, संस्कृताइजेशन को समझाते ही मैंने डोमिनेंट कास्ट को भी एक्सप्लेन किया है। लिटिल और ग्रेट ट्रेडिशन क्या होता है जो कि रॉबर्ट रैडफील्ड ने दिया है, उसको एक्सप्लेन किया है, जो कि रूरल sociology का एक हिस्सा है। और यूनिवर्सलाइजेशन और पैरोकलाइजेशन जो सार्वभौमिकीकरण और संकुचीकरण की अवधारणा है उसको भी इस किताब में समझाया गया है।
आगे this book include land tenure system, इस, इस किताब में लैंड टेन्योर सिस्टम के बारे में भी है, लैंड रिफॉर्म पे भी है। अगर कोई बंदा लैंड रिफॉर्म पे पढ़ना चाहता है तो डेफिनेटली आप इस बुक पे जा सकते हैं। रूरल स्ट्रेटिफिकेशन के कॉजेस क्या हैं, what are the causes of stratification specially in rural areas. तो there are two main causes of stratification, one is caste and other is class. ये रूरल सोसाइटी के बारे में मैं बता रही हूँ, मैं अर्बन सोसाइटी के बारे में नहीं बता रही हूँ, तो वो आपको इसमें मिल जाएगा। सोशल स्ट्रक्चर के बारे में, रूरल सोशल स्ट्रक्चर के बारे में मिल जाएगा एंड रूरल डेवलपमेंट भी आप पढ़ पाएंगे इस किताब से। द इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो एक इन्वायरमेंट आजकल टॉपिक बहुत ज़्यादा है, तो इन्होंने इन्वायरमेंटल क्राइसिस पे भी काम किया है, मतलब रूरल सोसाइटी में इन्वायरमेंटल क्राइसिस कैसे है उस पे भी इनका काम है इस किताब में। उसमें इन्होंने इकोलॉजी, बायोडिग्रेडेशन और गवर्नमेंट ने क्या-क्या इनिशिएटिव लिया इस इन्वायरमेंटल क्राइसिस से हटन बचने के लिए या निजात पाने के लिए, कहाँ पर, रूरल सोसाइटी में, उस पे भी इस किताब में चर्चा की गई है। आगे हम देखते हैं, आगे देखते हैं कि इस किताब में और क्या-क्या चीज़ें हैं। यहाँ इसमें पिजेंट्री मूवमेंट के बारे में भी है, मतलब किसान आंदोलन जो हुए समय-समय पे, उस पे भी इस किताब में है, जैसे संथाल, ठीक है, चंपारण, बारदोली, ये सारे किसान आंदोलन के भी बारे में है और with statistical data, statistical data को भी इन्होंने इंक्लूड करने की कोशिश की है। तो finally we can say that author covers almost all the aspect of rural sociology. Those who are looking for the study of rural society and its changing pattern can definitely go to this book. इसलिए मैंने लिखा है कि अगर आप ग्रामीण समाजशास्त्र के बारे में जानना चाहते हैं, उसके चेंजिंग पैटर्न के बारे में जानना चाहते हैं कि किस तरह से विगत 50 और 60 सालों में या 5 और 6 दशकों में ग्रामीण समाज में परिवर्तन आए हैं, तो आप डेफिनेटली इस किताब को देख सकते हैं, रूरल sociology. ओके, जो नेक्स्ट किताब है S.L Doshi की, मतलब अब ये बुक जानने का क्या मतलब है कि बुक जानने का मतलब ये है कि S.L Doshi का कंट्रीब्यूशन रूरल sociology की तरफ भी है, रूरल सोसाइटी की तरफ भी है। मतलब, अ, उन्होंने rural society and rural sociology को भी बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो एक कंट्रीब्यूशन उनका ये है। दूसरा कंट्रीब्यूशन अगर S.L Doshi का देखना है तो उनकी अगेन हम किताब फॉर्म में ही देखेंगे, जो है सोशल एंथ्रोपोलॉजी। tribal studies पे भी इन्होंने बहुत काम किया है और उसके सोशल एस्पेक्ट पे काम किया है। ये बुक 2001 में पब्लिश होती है विथ पीसी जैन, ये इसमें भी साथ में पीसी जैन है। And this present work is a revisit to the contemporary situation of tribal in India. मतलब जब ये 2001 में बुक आई है तो इस बुक के समय जो ट्राइबल सोसाइटी का सिचुएशन था इंडिया में, उस पे, अ, चर्चा की गई है। मतलब हिस्टोरिकल एस्पेक्ट को नहीं एक्सप्लेन किया गया है, मेडिवल एस्पेक्ट को एक्सप्लेन नहीं किया गया, कंटेम्पररी एस्पेक्ट को कि what are the present situation of tribal society in India, इस पे कब 2001 के आसपास। This book also include tribal policy, tribal movement and other aspects of primitive life which are critically examined. जो प्रिमिटिव लाइफ भी रही है ट्राइब्स की और ट्राइबल मूवमेंट भी जब जो समय समय पे हुए हैं उसका भी क्रिटिकल एनालिसिस हुआ है, ठीक है, इस किताब में। It also look at Indian social anthropological from new concept and perspective. इस किताब में जो सामाजिक मानव शास्त्र है, सोशल एंथ्रोपोलॉजी है, उसको नए तरीके से देखने का प्रयास किया गया, नए कंसेप्ट और नए पर्सपेक्टिव से समझने का प्रयास किया है गया है। And this book also include culture, races, family, marriage, kinship, clan, religion. मतलब ट्राइब्स में जो ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं, culture, races, family, marriage, kinship, clan, religion, मतलब उनके धर्म के बारे में, उनके गोत्र के बारे में, उनके विवाह संबंधी संस्कृति के बारे में, उनके नातेदारी संबंधी संस्कृति के बारे में, इन सब चीज़ों की व्याख्या इस सोशल एंथ्रोपोलॉजी बुक में की गई है। आगे एक दूसरी बुक जो हम लेके चलते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट अगेन कंट्रीब्यूशन है, मतलब इन्होंने post modern perspective on Indian society, Indian society में पोस्ट मॉडर्न पर्सपेक्टिव पे भी काम किया है। इनकी ये बुक मैं आगे इमेज आपको दिखाऊंगी। मतलब ऑलमोस्ट इन्होंने बारह बुक्स पे काम किया है और मैं कुछ बुक्स का यहाँ डिस्क्रिप्शन लेके आई हूँ, सारी किताबों का डिस्क्रिप्शन लेके नहीं आई हूँ, उतने में ही आप इनके कंट्रीब्यूशन को समझ जाएंगे। टाइम कम है ना, आपको उतना ही पढ़ना है जितने में एग्जाम में आपको फ़ायदा हो सके। Post modern perspective of Indian society जो कि 2008 में पब्लिश होती है, इसमें इन्होंने क्या, इन्होंने पोस्ट मॉडर्न सोसाइटीज हाईली, अब पहले बताया है कि पोस्ट मॉडर्न सोसाइटी होती क्या है, उत्तर आधुनिक जो समाज है वो होता क्या है, तो उसको बताया कि ये प्लूरलिस्टिक होता है, मतलब इसमें विभिन्नताएं बहुत ज़्यादा होती हैं, डिफ्रेंशिएटेड एंड डाइवर्स होता है, ठीक है। जितने grand narratives post modern theorist को क्या कहा जाता है कि जितने एग्जिस्टिंग थ्योरीज थे ना उनको ये पोस्ट मॉडर्निस्ट ने नकार दिया। जैसे जो भी ग्रैंड नैरेटिव्स थे, मार्क्स के थे या गांधी की फिलॉसफी थी या रेशनलिज्म की फिलॉसफी थी, सबको पोस्ट मॉडर्निस्ट जो पर्सपेक्टिव है वो सबको खारिज करता है। Post modernity meets the challenges given by modernity, और आधुनिकता ने जिस चैलेंज को दिया उसको पोस्ट मॉडर्निस्ट ने उस चैलेंज से लड़ने की कोशिश की है। Post modernist argues that in India modernity benefits only high caste. क्या चैलेंज दिया था आधुनिक, आधुनिकता ने भारत में क्या चैलेंज दिया था? आधुनिकता ने समाज में ये चैलेंज दिया था कि इस आधुनिक समाज में ज़्यादा बेनिफिट्स कौन पा रहा है? हाई कास्ट के लोग पा रहे हैं, इलीट्स क्लास पा रहा है, पॉलिटिकल लीडर्स पा रहे हैं और हायर क्लास पा रहा है। इसी को इस आधुनिक समाज में फ़ायदा मिल रहा है। जो सबऑल्टर्न्स हैं, जो मार्जिनल पे रहने वाले लोग हैं या जो एक्सक्लूडेड लोग हैं, उनको मॉडर्निस्ट थ्योरीज और मॉडर्निस्ट एरा जो है वो कोई लाभ नहीं पहुंचाया है। मतलब जो मेन स्ट्रीम से कटे लोग हैं वो और कटते चले गए हैं। इस किताब में ये बताने की कोशिश की गई है, मतलब मॉडर्निस्ट और मॉडर्निज्म और पोस्ट मॉडर्निज्म के जो बीच का डिबेट है उसको इस किताब में कोशिश की गई है समझाने की। And in this book the author try to analyse the changing Indian society with the perspective of post modernity. Post modernity के पर्सपेक्टिव से, दृष्टिकोण से इस किताब में भारतीय समाज में जो परिवर्तन दिखाई दिया उसको इस किताब में कोशिश की गई है समझाने की। And the author finally establish that Indian society is post modern society. और फाइनली ऑथर ये कहते हैं कि जो अब समाज है, जो भारतीय समाज है, वो पोस्ट मॉडर्निस्ट सोसाइटी की ओर जा चुका है। और पोस्ट मॉडर्निस्ट सोसाइटी क्या है, ऊपर मैंने ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स आपको बताए हैं। आगे चल के एक और इनकी बुक है आधुनिक समाजशास्त्रीय विचारक, ठीक है, थिंकर्स पे अगर हमें बुक पढ़नी है तो दोषी आ, दोषी की ये किताब पे हम ज़रूर जाएंगे जो कि 2017 में रिलीज़ हुई है। और इसमें इन्होंने को समझाने का प्रयास किया है कि जो मॉडर्निटी और पोस्ट मॉडर्निटी के बीच में जो कन्फ्लिक्ट है उसको, और किसके थ्रू, मॉडर्न सोशल स्कॉलर्स के थ्रू इन्होंने समझाने की कोशिश की। मतलब पहले उन्होंने मॉडर्निस्ट थिंकर को दिया, फिर पोस्ट मॉडर्निस्ट थिंकर को भी दिया और क्रिटिकल थ्योरिस्ट को भी दिया। अगर आप इस किताब को देखते हैं तो इन्होंने गारफिंकल, अल्थ्यूजर, गॉफमैन, हैबरमैस, गिडेंस जो कि मॉडर्निस्ट थिंकर है उनको भी उनके कंट्रीब्यूशन को एक्सप्लेन किया है। और अगर क्रिटिकल थ्योरिस्ट में देखें तो हॉर्खाइमर, अडोर्नो, हर्बर्ट मार्क्यूज, इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। और अगर पोस्ट मॉडर्निस्ट थिंकर देखें तो Pierre Bourdieu, Jacques Derrida, Jean Francois Lyotard, even Foucault को भी इसमें इन्होंने इंक्लूड किया है। तो दोषी के हम लोग S.L Doshi के अगर कंट्रीब्यूशन को देखें तो इन्होंने आधुनिक जो विचारक हैं, समाजशास्त्री विचारक, उन पे भी बहुत कार्य किया है। अगर हम आधुनिक सामाजिक विचारक देखें या उत्तर आधुनिक सामाजिक विचारक देखें या जो क्रिटिकल थ्योरिस्ट हैं, विवेचनात्मक जो सिद्धांतकार हैं, उनके भी सिद्धांतों को इन्होंने <clears throat> समावेश करने की कोशिश की है।
आगे हम देखते हैं, अब जो किताब मैं नाम लूंगी वो आपको बस दिमाग में बैठाना है, अगर एग्जाम में आएगा तो आपको टिक लगा देना। जैसे tribal ethnicity class and inter integration, ये किताब है इन्हीं की, याद रखिएगा 1990 में ये रिलीज हुई है book, tribal ethnicity class and integration, process of tribal unification and integration. मैंने ट्राइबल यूनिफिकेशन पे भी अलग से काम किया है, तो ट्राइबल यूनिफिकेशन की इनकी बुक है। एमर्जिंग ट्राइबल इमेजेस पे इनकी बुक है। More on feudalism and subaltern tribals, ये बुक 1997 में पब्लिश होती है। Anthropology of food and nutrition, ये 1995 में पब्लिश होती है, जिसमें इन्होंने ट्राइबल्स, राजस्थान के ट्राइब्स का स्टडी किया है। आगे जो बुक है वो है गांधीयन थॉट पे भी इनका काम है। इसमें इनके जो के को ऑथर हैं वो सी एम जैन और डी के मिश्रा हैं। और ये पेपर प्रेजेंट हो, ये जो इसमें जो वर्क है, एक जयपुर में सेमिनार हुआ था, उसमें जो पेपर्स कलेक्ट हुए गांधीयन थॉट, उस पे ये पूरा काम है। और इनकी जो एक इम्पॉर्टेंट बुक है वो है tribal Rajasthan sun shines on the Aravalli, ये ठीक है, मैं टिक कर देती हूँ, ब्रश सेलेक्ट नहीं हो रहा है, चलिए कोई बात नहीं, यस ठीक है। Tribal Rajasthan sunshine on the Aravalli, ये भी जो राजस्थान के ट्राइबल ग्रुप्स हैं उस पे काम है। तो उन्होंने ट्राइबल राजस्थान, बेसिकली राजस्थान के जो ट्राइब्स हैं उन पे इनका ज़्यादा काम रहा है। तो ये सारी इनकी किताब हो गई, ठीक है, ये सारे हम लोगों ने इनके बुक को पढ़ लिया। अब एक इन्होंने पेपर पे काम किया है, वो पेपर बहुत इंपॉर्टेंट पेपर है क्योंकि उसमें कंसेप्ट निकलता है। वो कंसेप्ट क्या है? वो है political Unification का। तो ये आप इनके कंट्रीब्यूशन को, चलिए अभी तक मैंने उनके लाइफ स्केच के बारे में थोड़ा बहुत बताया और उनके कंट्रीब्यूशंस को बताया वाया बुक, किताबों के ज़रिए। अब मैं आपको उनका एक इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये पेपर इनका पब्लिश होता है सोशियोलॉजिकल बुलेटिन में। आप सोशियोलॉजिकल बुलेटिन के बारे में जानते होंगे। सोशियोलॉजिकल बुलेटिन एक रेनाउंड जर्नल है sociology का, ठीक है, एक रिनाउंड जर्नल है sociology का। ये इनका 1978 में ये पेपर पब्लिश हुआ है, जिसमें इन्होंने political Unification की बात की है। अब हम समझेंगे political Unification क्या होता है। तो इनका ये पेपर है a sociological analysis of political unification among the scheduled tribes of Rajasthan. Okay, आराम कर लूं, गला दर्द होने लगा, ठीक है। He started writing this paper with the defining the term unification. सबसे पहले जब ये आप पेपर देखेंगे ना इनका, आ, पता नहीं आप लोग को तो फ्री एसेस नहीं मिल पाएगा इनका, जब आप ये पेपर देखेंगे जो कि सेज पब्लिकेशन में पब्लिश है, तो इन्होंने इस पेपर में सबसे पहले टर्म यूनिफिकेशन को डिस्क्राइब किया है। मे बी एग्जाम में आपके पूछा जा सकता है कि political Unification का कंसेप्ट किसने दिया या यूनिफिकेशन का कंसेप्ट किसने दिया, तो आप ध्यान रखिएगा S.L Doshi का ये कंसेप्ट है। तो अपने पेपर्स में इन्होंने सबसे पहले यूनिफिकेशन शब्द को परिभाषित किया है और बताया है कि unification refers to level of analysis. अगर हम यूनिफिकेशन को देखें तो हम दो तरह से इसका विश्लेषण कर सकते हैं। ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर relation between individual and society. रुकिए, कुछ चीज हो मेरे पास तो मैं ये ये दो चीज, ठीक है। मान लीजिए ये एक तरफ इंडिविजुअल है, ओके, मैं यहाँ पर थोड़ा सा बड़ा कर देती हूँ, ठीक है। ये मान लीजिए एक इंडिविजुअल है और ये ये पूरी सोसाइटी है। सोसाइटी क्या होता है? ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स। ये पूरी सोसाइटी है और ये एक इंडिविजुअल है। एक इंडिविजुअल का इस पूरी सोसाइटी के साथ क्या संबंध है, ये पहला एस्पेक्ट है यूनिफिकेशन का, ठीक है। यूनिफिकेशन को generally we call that integration. हम इंटीग्रेशन शब्द का इस्तेमाल करते हैं। S.L Doshi ने इस शब्द को यूनिफिकेशन बोला है, ठीक है, तो हम उन्हीं के टर्म को यूज करेंगे। तो यूनिफिकेशन को उन्होंने सबसे पहले इस पेपर की शुरुआत की, तो यूनिफिकेशन को परिभाषित किया, यूनिफिकेशन शब्द को परिभाषित किया और उसमें बताया कि यूनिफिकेशन को हम दो तरह से परिभाषित कर सकते हैं, मतलब एकीकरण, यूनिफिकेशन मीन्स एकीकरण, हिंदी आप देखेंगे तो आपको एकीकरण मिलेगा। एकीकरण को हम दो तरह से परिभाषित कर सकते हैं। एक इंडिविजुअल का एक सोसाइटी के साथ क्या रिलेशन है, ठीक है, जैसे आप एक इंडिविजुअल है और आपका आपके समाज के साथ क्या रिलेशन है, that is the one part of unification. Other part में हम क्या देखते हैं कि society as a whole and its relation with region in which it is found. देखिए अब मैं दूसरे एस्पेक्ट को समझा रही हूँ कि ये सोसाइटी है, अब ये दूसरा एस्पेक्ट हो गया, ये पूरा इंडिविजुअल हट गया, ठीक है, ये इंडिविजुअल था ना, ये हट गया। अब ये सोसाइटी, ये सोसाइटी जिस पर्टिकुलर क्षेत्र में पाई जा रही है, मान लीजिए ये इस क्षेत्र में पाई जा रही है, इस पर्टिकुलर क्षेत्र में जो समाज पाया जाता है उस समाज का इस पर्टिकुलर रीजन के साथ क्या संबंध है, that is the other aspect of unification. Okay, आप समझ गए यूनिफिकेशन का क्या मतलब है कि एक इंडिविजुअल का रेस्ट ऑफ द सोसाइटी के साथ क्या रिलेशन एंड होल सोसाइटी का उस पर्टिकुलर रीजन में जहां वो रह रहा है उसके साथ उसका क्या संबंध है, that is the other aspect of other analysis of other level of unification. Okay, got it.
आगे ये क्या बताते हैं अपने पेपर में कि the tribal of Rajasthan like any other tribal groups have been participatory in political process such as election since India. देखिए अब ये political Unification की बात करें, इसमें ये पूरे पेपर में जब मैंने ये पढ़ा, पूरा पेपर पढ़ा, तो मैंने कोशिश, मैंने जानने की, समझने की कोशिश की और ये मैंने समझा कि ट्राइब्स का अदर स्ट्रीम्स या मेन स्ट्रीम्स के साथ कितना कोप अप हो रहा है, कितना वो मिल रहे हैं और political Unification कितना हो रहा है, मतलब पॉलिटिकली वो कितना टच में आ रहे हैं। तो उन्होंने बताया कि ट्राइब्स का मेन स्ट्रीम के साथ political Unification तो हो रहा है, मतलब they are, uh, connected with main streams through politically, politically they are active, but cultural और सोशल यूनिफिकेशन उतना नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि उनकी अपनी एथनिसिटी है, मतलब ट्राइब्स का एक अपना एथनिसिटी है, या मतलब उनका एक अपना एथनिक ग्रुप है, उनका एक अपना कल्चर है, उनका एक अपना लैंग्वेज है। तो इस वजह से कह सकते हैं कि सोशल और कल्चरल यूनिफिकेशन तो उतना नहीं हो रहा है, पर political Unification मेन स्ट्रीम के साथ ट्राइब्स का हो रहा है। ठीक है, आगे चलते हैं। उन्होंने कहा है कि चूंकि ये राजस्थान के ट्राइब्स पे ही ज़्यादा काम किए हैं, तो इनका कहना है कि इनका अद-, अदर, अ, लोगों के साथ, मेन स्ट्रीम के साथ वो पॉलिटिकल प्रोसेस में इन्वॉल्व हो रहे हैं, जैसे इलेक्शन प्रोसेस में, कब? इंडिपेंडेंस के बाद। ओके, आगे हम चलते हैं। इसी, इसी पेपर में इन्होंने और क्या पढ़ने की कोशिश की है। They have also started enjoying the benefits of development processes initiated by government, especially the facilities available to scheduled tribe. इन्होंने कहा कि जो जनजाति है राजस्थान की, जो सरकार ने जनजातियों के लिए विकासात्मक योजनाएं लाए हैं, लाई हैं, उसको भी ये एंजॉय कर रहे हैं, मतलब they are benefited to these programs, वो इन, अ, योजनाओं से लाभ प्राप्त कर रहे हैं। आगे क्या कहते हैं, according to Doshi, political unification is process distinct from social and cultural unification. वही मैंने जो अभी आपको एक्सप्लेन किया है कि जो पॉलिटिकल, सॉरी, जो political Unification होता है, मैं बैक हो जाऊं, हम्म, जो political Unification होता है वो सोशल और कल्चरल यूनिफिकेशन से अलग होता है। क्यों अलग होता है? क्योंकि कल्चर और उनके जो कल्चर होते हैं, उनके जो, वही मैंने, मैंने बोला था अभी कि उनके जो लैंग्वेजेस होते हैं, उनके जो, अम, लाइफ स्टाइल होते हैं वो मेन जो मेन स्ट्रीम है उससे अलग होते हैं, बट पॉलिटिकली वो एक्टिव हो रहे हैं, मतलब मेन स्ट्रीम से पॉलिटिकली वो जुड़ रहे हैं, बट सोशल और कल्चरल यूनिफिकेशन की बात की जाए तो वो उतना नहीं दिख रहा है जितना political Unification दिख रहा है। मतलब कि वो इलेक्शन प्रोसेस में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उनका पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन हो रहा है, वोटिंग एज में ये काम कर रहे हैं, मतलब ये सारी चीज़ों को ये देख रहे हैं, मैनेज कर रहे हैं। आगे दोषी ने बताया कि such political unification did not affect the tribes. The basic reason for this is that tribals were numerically dominant in their region and they themselves chose their leader. In some constituency, it is the tribe who play their part in deciding the leaders of the Hindu. आगे उन्होंने कहा कि जो ये political Unification है, फिर आगे वो कहते हैं कि जो political Unification है उसके कुछ आस्पेक्ट में तो वो मेन स्ट्रीम से जुड़े हुए हैं, पर कुछ आस्पेक्ट में वो मेन स्ट्रीम से जुड़े नहीं भी हैं। जैसे चूंकि जो जनजाति हैं उनके क्षेत्र अलग होते हैं, एक वो विशेष क्षेत्र में रहते हैं, यही तो उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स है ना। जब वो विशेष क्षेत्र में रहते हैं, उनकी कुछ संस्कृति अलग होती है, तो कभी-कभी वो अपने लीडर खुद चुनते हैं, मतलब ट्राइबल्स के लीडर होते हैं। अगर आप एंथ्रोपोलॉजी पढ़ेंगे तो उसमें आप ट्राइबल लीडर्स के बारे में पढ़ेंगे, उनके खुद के अपने ट्राइबल लीडर्स होते हैं। और कुछ क्षेत्रों में तो ये भी देखा गया है कि ये इवन मेन स्ट्रीम को भी प्रभावित कर रहे हैं, मतलब उल्टा मेन स्ट्रीम से प्रभावित होने के बजाय ये मेन स्ट्रीम को प्रभावित भी कर रहे हैं। कहाँ पर? जहां पर इनका स्ट्रेंथ ज़्यादा है, जहां पर इनकी पॉपुलेशन जो है वो ज़्यादा है। ठीक है, आगे हम देखते हैं कि the question arise as to what is the meaning of such political integration. अब क्या, अब दोषी फिर एक क्वेश्चन उठाते हैं अपने इस पेपर में कि फिर इस तरह के political Unification का मतलब क्या हमें दिख रहा है। मतलब कि कुछ जगह पे हम देख रहे हैं कि ट्राइब्स कनेक्ट भी हो रहे हैं, कुछ जगह पे देख रहे हैं कि ट्राइब्स कनेक्ट भी नहीं हो रहे हैं, तो ये कैसा political Unification. तो उन्होंने बताया इसका आंसर ये है कि एक तो सोशल डिस्टेंसिंग और दूसरा इकोनॉमिक इनइक्वालिटी, ये दो कारणों से वैसा political Unification नहीं हो पा रहा है। मतलब कुछ राजनीतिक एकीकरण में बाधाएं आ रही हैं, कहीं पर तो यूनिफिकेशन हो जा रहा है पर कहीं पर बाधाएं आ रही हैं। और बाधा आने का कारण क्या है कि एक तो सामाजिक दूरी, जो मेन स्ट्रीम और ट्राइबल्स के बीच में जो सोशल डिस्टेंसिंग बना हुआ है वो बरकरार है, और दूसरा इकोनॉमिक इनइक्वालिटी, कि जो आर्थिक असमानता बनी हुई है ट्राइबल्स और नॉन ट्राइबल्स के बीच में, ये दो रीज़न हैं। आगे इन्होंने बताया कि, uh, this, uh, the approach of this paper is basically he try to the study of relation between the tribals and non tribals and among the tribals themselves. तो इस पेपर का मूल बिंदु क्या है, मतलब दोषी और आगे क्या अध्ययन इन्होंने किया या क्या वो अध्ययन करना चाह रहे थे इस पेपर के माध्यम से। तो बेसिकली वो ये देखना चाह रहे थे कि जनजातीय और गैर जनजातीय लोगों के बीच में संबंध क्या है और जनजातियों के बीच में आपस में उनका क्या संबंध है, ये भी वो कोशिश कर रहे थे इस पेपर के माध्यम से तलाशना। दोषी ने राजस्थान के पांच गांवों का चुनाव किया अपने स्टडी में। हो सकता है कि ये गांव का नाम पूछ दिया जाए क्योंकि पर्टिकुलर राजस्थान असिस्टेंट प्रोफेसरशिप का एग्जाम है। तो दोषी ने पांच विलेजेस का चयन किया, ठीक है। <clears throat> कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट का? बांसवाड़ा एंड दुर्गापुर, ठीक है। ये, अ, मध्य प्रदेश और गुजरात के बॉर्डर का ये दोनों जिला है। उसमें से इन्होंने पांच गांव का, अ, चयन किया, क्या समझने के लिए? Nature and implications of political unification, आखिर राजनीतिक एकीकरण का नेचर क्या है और इम्प्लीकेशंस क्या है। इम्प्लीकेशन का मतलब भी मैंने लिखा है कि the effect that something will have on something else in the future, कि आगे क्या असर होगा, political Unification का आगे भविष्य में क्या असर दिखाई देगा, उसका भी अध्ययन करने की कोशिश किया है। उन्होंने कुछ रिमोट विलेजेस को लिए जहां पर सिर्फ जनजातीय जनसंख्या थी, कुछ उन्होंने ऐसे भी विलेजेस का चयन किया है जहां पर मिक्स पॉपुलेशन था, मतलब ट्राइब्स भी थे और नॉन ट्राइब्स भी थे, तभी तो रिलेशन निकल के सामने दिखेगा ना हमें। तो उन्होंने जो पांच गांव का चयन किया है उस गांव का नाम है संजवानिया, ठीक है, मैंने लिखा है, आ, करगाचा, मंजोला, बिल्दी, मलपुर, ठीक है, नाम याद रख लीजिएगा, हो सकता है मैं गलत बोल रही हूँ, राजस्थान वाले ज़्यादा अच्छे से प्रोनाउंस करें इस चीज़ को। तो बेसिकली इन्होंने ऐसे गांव का चयन किया है और ये पांच गांव हैं, ये पांच गांव का आप नाम अच्छे से रट लीजिएगा। अब हम कंक्लूजन देखते हैं कि इनकी स्टडी का बेसिकली कंक्लूजन क्या आया, ठीक है। इन्होंने जो अध्ययन किया है political Unification पे, तो इसका अंत में परिणाम, रिजल्ट क्या निकल के आया है। तो रिजल्ट इनका मिक्स रिजल्ट रहा है, ध्यान दीजिएगा क्या मिक्स। पहले देखा है कि political unification of the Bhils will, uh, with mainstream has not been even nature. मतलब इन्होंने देखा कि जो इन्होंने भील जनजातियों, चूंकि राजस्थान में ज़्यादा भील जनजाति हैं, तो जो भील जनजातियों का political Unification दिख रहा है ना, वो इवन नहीं दिख रहा है, मतलब कहीं पर यूनिफिकेशन दिख रहा है, कहीं पे यूनिफिकेशन नहीं दिख रहा है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बता रही हूँ, जैसे पंचायत के इलेक्शन में, असेंबली के इलेक्शन में, लोकसभा के इलेक्शन में वो मेन स्ट्रीम के साथ हैं, ठीक है, मेन स्ट्रीम के साथ कनेक्टेड हैं।
पर ये ऐसे कौन लोग हैं? ऐसे सिर्फ वहाँ के लीडर्स हैं और सिर्फ वहाँ का इलीट क्लास है। जो कॉमन लोग हैं ना, वो उनकी कोई भागीदारी नहीं है। देखिए ये चीज़ सामने निकल के आई है कि they have internal differentiation and contradiction. Political unification among the scheduled tribe has not created, created homogeneity in regard to ethnicity, connubiality, level of cognition, education and lifestyle and standard of living. इन्होंने ये कुछ पैरामीटर्स लिए थे अपने स्टडी में कि इनको देखना था एथनिसिटी के आधार पे, कन्यूबिलिटी के आधार पे। कन्यूबिलिटी क्या होता है? The state of being united as husband and wife, कि एक कपल कैसे बनता है, हस्बैंड और वाइफ का जो रिलेशन होता है। लेवल ऑफ कग्निशन, कग्निशन का लेवल मतलब क्या होता है कि process by which knowledge and understanding is develop in the mind, कि जैसे जैसे कैसे कैसे दिमाग में हमारे ज्ञान का विस्तार होते चला जाता है, इसको कग्निशन कहते हैं। Education, lifestyle, standard of living, इन सबको आधार बना करके इन्होंने जनजातियों का अध्ययन किया। और इंटरेस्टिंग थिंग क्या सामने निकल के आई कि this political unification mainly associated with tribal leaders and elites. जो political Unification हुआ है वो ट्राइबल लीडर्स का हुआ है, इलीट्स का हुआ है, और जो रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड है किसका, जनजातियों का, वो अभी भी इस political Unification से दूर है, मतलब वो अभी भी एलिनिएटेड है, उनका राजनीतिक एकीकरण नहीं हो पाया है। आगे चल के इन्होंने क्या देखा, आगे चल के दिखा कि education has not been found as a strong motive force among Bhils, but they know about the importance of education in securing a job and for superior status. इन्हें, इन्हें, इन्हों, इन, मतलब जो जनजातीय लोग हैं, S.L Doshi का ये रहा है कंक्लूजन कि जो जनजातीय लोग हैं उनमें ज्ञान का स्तर तो बढ़ रहा है। किस लिए ज्ञान का स्तर बढ़ रहा है? उन्हें ये पता है कि एजुकेशन जो है वो जॉब के लिए भी ज़रूरी है, अपने स्टेटस को ऊंचा करने के लिए भी ज़रूरी है, बट वो एजुकेशन को अभी भी उतना महत्व नहीं दे रहे हैं। ठीक है, एक कंक्लूजन ये भी निकला है। नेक्स्ट देखा गया है कि however they aware about the means by which they can improve their economic status like fertilizers, seeds and equipments. वो अपने इकोनॉमिक स्टेटस को इम्प्रूव करने में लगे हुए हैं। कौन? ट्राइब्स जो है वो अपने इकोनॉमिक स्टेटस को इम्प्रूव करने के लिए लगे हुए हैं, मतलब वो अच्छे फर्टिलाइजर्स यूज़ कर रहे हैं, वो अच्छे सीड्स यूज़ कर रहे हैं, वो अच्छे इक्विपमेंट्स यूज़ कर रहे हैं।
तो मतलब फाइनली S.L Doshi ने क्या कंक्लूड किया कि हमें यूनिफिकेशन कुछ एस्पेक्ट्स में दिख रहा है, कुछ एस्पेक्ट्स में पार्शियली दिख रहा है, कुछ एस्पेक्ट्स में फुल फ्लेज दिख रहा है और कुछ एस्पेक्ट्स में बिल्कुल यूनिफिकेशन नहीं है। मतलब कुछ क्षेत्र में एकीकरण मेन स्ट्रीम से दिख रहा है, कुछ क्षेत्र में एकीकरण आंशिक हुआ है और कुछ में एकीकरण बिल्कुल भी नहीं हुआ है। ये इनका कंक्लूजन है और ये कुछ सोर्सेज हैं जिससे मैंने ये पूरा आपका नोट्स तैयार किया S.L Doshi का। तो मेरे ख्याल से अगर मैं जल्दी, वैसे मैंने बहुत एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, किसी पॉइंट पर हो सकता है मैं जल्दी एक्सप्लेन कर दी हूँ, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर मुझसे पूछिएगा। और अब आपके लिए मतलब मुश्किल से तीन चार दो तीन दिन का समय है, तो दो तीन दिन में आप अपने इस S.L Doshi को कंप्लीट कर लीजिएगा। और होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, लगा हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिए और मैम को कमेंट करते रहिए। Bye bye, take care and all the best. आप सभी को एग्जाम बहुत अच्छे से देना है, कोई मिस्टेक नहीं करनी है, ह्यूमन एरर बिल्कुल नहीं करना है। जो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन आए हैं उसको तो बिल्कुल भी गलत नहीं करना है। और जितने थिंकर्स हैं ना, सबके किताब को एक बार फिर देख लीजिए, मेरा वीडियो ओपन करिए और सबके किताब को एक बार देख लीजिए अगर आपने नोट्स नहीं बनाया है तो। चलिए अब हम लोग रखते हैं, ख़त्म करते हैं आज का ये वीडियो। उम्मीद है आप लोग को पसंद आया होगा।